नमस्कार दोस्तों, आज फिर आपका स्वागत है Crown Immigration के YouTube चैनल पर। तो आज की जो हमारी वीडियो है क्वेश्चन एंड आंसर से रिलेटेड है। ये हमारी सीरीज़ 19 है, 19वीं सीरीज़ है, 19वां पार्ट है। ये हमारे 18 पार्ट ऑलरेडी हमारे Social Media के ऊपर, हमारे YouTube चैनल के ऊपर है। उसका हमने एक प्लेलिस्ट भी बनाया हुआ है YouTube चैनल के ऊपर। अगर आपने हमारे 18 प्रीवियस जो पार्ट अभी तक नहीं देखे हैं उनको भी देखना चाहते हैं तो आप हमारे चैनल पर जाकर उनको भी देख सकते हैं। अगर आपका भी कोई भी क्वेश्चन किसी भी कंट्री से किसी भी वीज़ा टॉपिक के ऊपर है तो आप हमें कमेंट्स बॉक्स में छोड़िए, तो मैं कोशिश करूंगा उसका जवाब देने के लिए। Crown Immigration 100 कंट्रीज़ में इंटरनेशनल स्टूडेंट्स को पढ़ने के लिए भेजती है डिफरेंट डिफरेंट स्ट्रीम्स में, चाहे वो मेडिसिन है, चाहे वो इंजीनियरिंग है, चाहे ह्यूमैनिटी, चाहे बिजनेस, चाहे टूरिज़्म, व्हाटसोएवर है। इवन हम इसके साथ हम रिफ्यूज़ल केसेस को भी डील करते हैं। अगर आपका केस किसी भी कंट्री से रिफ्यूज़ है, डिपोर्टेड है, तब भी हम आपको बता सकते हैं कि आपके लिए फर्दर क्या ऑप्शन है। आप स्पाउस के साथ या Free Study भी फॉरेन कंट्रीज़ में देख रहे हैं तो तब भी हम आपको ऑप्शंस प्रोवाइड कर सकते हैं। फॉरेन कंट्री में इन्वेस्टमेंट चाहते हैं, डॉक्यूमेंट अपोस्टल की सर्विसेज है, फॉरेन पुलिस क्लियरेंस की रिक्वायरमेंट है, तब भी हम आपकी हेल्प कर सकते हैं। तो अभी आज का पहला क्वेश्चन लेते हैं। तो बच्चे ने हमसे पूछा है, सर आ, मेरे पापा इटली हैं, उनके घर के पेपर भी मिल गए हैं और पुलिस को भी दे दिए हैं, कितना टाइम लगेगा हमारे अप्लाई करने को? तो ऐसे है कि फैमिली रियूनियन केस इटली की वीडियो के ऊपर इन्होंने ये कमेंट्स छोड़ा है। तो इसने हमसे पूछा है कि फैमिली रियूनियन केस अप्लाई करने में कितना टाइम लगता है। तो ऐसे है कि जब तक आपके वहाँ से पेपर नहीं आते, तो जब आपके वहाँ से पेपर आ जाते हैं, आपके फादर आपके मदर के पेपर और आपके पेपर भेज देते हैं, तो यहाँ अप्लाई करने के बाद जो इनका प्रोसेस है वो सिक्स वीक से लेकर आ, ये लेकर चलिए ट्वेल्व वीक्स का है। लेकिन फैमिली रियूनियन केसेस इटली के काफ़ी डिले भी हो रहे हैं। तो आप अप्लाई कर सकते हैं। वहाँ पर अपने पापा को कहो कि वो आपके वर्क परमिट के पेपर वहाँ से अप्रूव करवा कर भेजें। तो नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं। भाई मेरा पोलैंड का वर्क परमिट आ चुका है, एम्बेसी में डेट लेना है, मेरा लगेगा पोलैंड का वीज़ा? ऐसे है कि पोलैंड के वीज़ा के ऊपर, वर्क परमिट के वीज़ा के ऊपर अपना टाइम और मनी वेस्ट ना करें। कब किसी भी एजेंट्स को ऐसे पेपरों के नाम पर पैसे मत देते रहें, क्योंकि इस टाइप के हमारे पास बहुत सारे स्कैम आ रहे हैं, बहुत सारे रिफ्यूज़ल केसेस आ रहे हैं। तो पोलैंड की वीज़ा अपॉइंटमेंट लेनी है तो वो उसमें हम हेल्प कर सकते हैं, फाइल सबमिशन करानी उसमें हेल्प कर सकते हैं, लेकिन फैक्ट बताकर आपके जो चांसेस है दस पंद्रह बीस परसेंट है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन लेंगे। तो बहुत ही इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है। सर गुड मॉर्निंग, मेरा भी tenth C B S E forty seven percent two thousand eighteen है, twelfth fifty two percent arts twenty twenty and one year normal computer course Basic IELTS six each Canada का हो सकता है। अनमोल राणा जी, ऐसे है कि कनाडा में अप्लाई करना डिफरेंट थिंग है, वीज़ा लेना डिफरेंट थिंग है। आपको वहाँ पर एडमिशन आ जाएगा, लेकिन जो मेरा अपना एक्सपीरियंस है, आपकी जो प्रोफाइल है वो फोर्टी फिफ्टी परसेंट की है, ट्राई वाला केस है, बीइंग ए लेस परसेंटेज आइदर आपके टेंथ और ट्वेल्थ में। तो अभी इस केस को मार्केट के अंदर गारंटी से लोग कहते हैं कि हम करवा कर देंगे, लेकिन दिस इज़ द फैक्ट जो मैंने आपको बताया है। लेकिन मेरे पास कनाडा से स्ट्रॉन्ग कंट्रीज़ हैं जहां पर आपको वीज़ा मिलने के चांसेस हैं। वो कौन सी है, आपको हम फिनलैंड में, डेनमार्क में और नीदरलैंड में भी आपको वीज़ा मिलने के चांसेस है, और बेल्जियम में भी। तो नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं। Good morning, my name is Kumar Raghav Soni. I am BSc Agriculture and have completed my B.Ed Mathematics as well. Presently a, a secondary math teacher in private school. How to become a teacher in Luxembourg? What course should I choose to become a teacher? ऐसे लग्जमबर्ग में आपको वहाँ की पब्लिक यूनिवर्सिटी एक ही है, लग्जमबर्ग यूनिवर्सिटी, उसके अंदर ऐसा कोई भी टीचर से रिलेटेड प्रोग्राम नहीं है। तो अभी आपने कहा कि मैं वहाँ पर टीचर किस वे से बन सकता हूँ। जब तक आपको उनकी ऑफिशियल लैंग्वेज नहीं आती, German one of the official language है लग्जमबर्ग की, और भी एक दो उनकी ऑफिशियल लैंग्वेजेस हैं, आप नेट पे चेक कर सकते हैं। वो आपको उनकी बी टू तक सीखनी पड़ेगी और अपने आपको वहाँ पे रजिस्टर्ड करना पड़ेगा एज ए टीचर। There after फिर वहाँ पर आप कोई जॉब सर्च कर सकते हैं बाई सिटिंग इन इंडिया। तो आगे नेक्स्ट लेते हैं। I am preparing for IMAT to get admission in Italy, but sir I have not given NEET. In short my question is, will it be any kind of problem to practice in future? ऐसे है, अगर इंडिया में प्रैक्टिस करनी है तो आपको नीट में क्वालिफाइड होना मैंडेटरी है। अगर आप नीट में क्वालिफाइड नहीं है और फॉरेन से एमबीबीएस करके आते हैं तो आप इंडिया में प्रैक्टिस नहीं कर पाएंगे। मैंने पहली वीडियोस में भी लगातार बताता आ रहा हूँ एमबीबीएस से रिलेटेड बहुत सारी वीडियो मेरे चैनल के ऊपर, तो इसमें भी मैं बता दूँ, जिन भी बच्चों ने फॉरेन कंट्री में पढ़ने के लिए जाना है, स्पेशली एमबीबीएस करनी है, तो एनएमसी की नेशनल मेडिकल कमीशन की वेबसाइट को स्ट्रिक्टली फॉलो करें। उनका जो जो गजट आया है फॉरेन मेडिकल ग्रेजुएट्स के लिए, जो कि एटीन नवंबर ट्वेंटी ट्वेंटी वन को, उसको प्रॉपरली पढ़ लें। वो बाइलिंगुअल में है, हिंदी और इंग्लिश में। फिर फॉरेन कंट्रीज़ की ओर तवज्जो करें एमबीबीएस के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं। कजाकिस्तान में एमबीबीएस करने के बाद वहाँ लाइसेंस मिलेगा और वहाँ से एमबीबीएस करने के बाद कौन कौन सी कंट्री में जाकर जा सकते हैं, प्लीज़ रिप्लाई। ऐसे है, अभी तक कजाकिस्तान में लाइसेंस का आ, कोई भी आइडिया नहीं है। पहले तो वो देते नहीं थे, लेकिन अभी आने वाले टाइम में वो फॉरेनर्स के लिए लाइसेंस का आ, का प्रोविज़न करते हैं या नहीं करते। तो अगर आपने एमबीबीएस किसी भी फॉरेन कंट्री से करनी है अठारह नवंबर 2020 के बाद, तो आपके माइंड में ये होना बहुत ज़रूरी है कि आपको वहाँ का एमबीबीएस के बाद लाइसेंस ज़रूर मिले। तो आपके लिए भी यही है, एनएमसी की वेबसाइट को स्ट्रिक्टली फॉलो करें। जो एफएमजी।
का जो गजट आया है 18 नवंबर को, उसको ज़रूर पढ़ें जो हिंदी और इंग्लिश के अंदर है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन लेंगे सर। सर एक कंसल्टेंट वाले ने कहा है कि चेक चेक रिपब्लिक अप्लाई कर करते हो पहले लैंग्वेज कोर्स एडमिशन मिलेगा, तीन मंथ कोर्स है, जो पास करेगा तो यूनिवर्सिटी जाएगा। यह बात सच है। वो कंसल्टेंट आपको बिल्कुल बेवकूफ़ बना रहा है। चेक रिपब्लिक में ऐसा कोई भी प्रोविज़न नहीं है। वहाँ पर आप directly bachelor, master, PhD English taught में एडमिशन ले सकते हैं अगर आपकी प्रोफाइल अच्छी है। लैंग्वेज प्रोग्राम में अगर आप अपना एडमिशन डालेंगे तो वीज़ा भी नहीं मिलेगा, लेकिन ऐसा कोई कहीं पर भी चेक में कोई भी प्रोविज़न नहीं है। तो ये आज के क्वेश्चन थे, सारे के सारे मैंने रिप्लाई कर दिए हैं। तो फिर जो एक जो हमारा एक आम जो डायलॉग होता है कि मैं डेली एक या दो वीडियोस बनाता हूँ, अपने Social Media पर डालता रहता हूँ, और आप चाहते हैं व्हाट्सएप पर वीडियो मैं अपने Social Media पर डालूँ, उसके अंदर सबसे पहले आप तक आए, आपको हमारे जितने भी Social Media इनको इमीडिएटली फॉलो करना पड़ेगा। लास्ट में मेरी यही रिक्वेस्ट है, अगर आपको जो मेरी वीडियो अच्छी लगी इसको लाइक एंड शेयर करना ना भूलें। Thank you.